प्यारे बच्चों, JCERT के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम पाठ 18 KUCHAI SILK पढ़ेंगे और जानेंगे परंपरागत व्यवसाय के बारे में, यानी वैसा व्यवसाय जो हम अपने पुरखों से सीखते हैं, खुद उस व्यवसाय को अपनाते हैं और फिर अगली पीढ़ी को वह कौशल स्थानांतरित कर देते हैं, यानी उन्हें भी सिखाते हैं। हमारे राज्य झारखंड का एक जिला है सरायकेला खरसावां। यहाँ का कुचाई प्रखंड अपने रेशम उत्पादन और बुनाई कला के लिए पूरे विश्व में विख्यात है। इस इलाके के गांवों के सैकड़ों परिवार खेती के साथ साथ रेशम उत्पादन का कार्य भी करते हैं। यहीं एक गांव है चैनपुर, जहां सुखदेव और शनिचरी अपने बच्चों गीता, गोपाल और गणेश के साथ रहते हैं। सुखदेव अपने निकट के जंगल में अर्जुन, आसोन और सहतूत के पेड़ों पर रेशम के कीड़ों के अंडे को छोड़ देते हैं। इन्हीं अंडों से लार्वा निकलता है और ये जो लार्वा होता है वो इन पेड़ों के पत्तियों को खाकर बहुत ही तेज़ी से बढ़ता है। खाते समय इनके मुख से लार निकलता है और अपने शरीर में ये लार को फैलाते जाते हैं। जब ये लार जो हमारा वातावरण है उसके संपर्क में आते हैं तो सूख कर कड़ा हो जाता है। तो इस कड़ा स्वरूप को हम उस वक्त कहते हैं कोकून। कोकून के अंदर में ही जो रेशम के कीड़े हैं वो एक धागा जो लार निकालता है वो धागा का स्वरूप ले लेता है, उसे हम कहते हैं रेशम का धागा या सिल्क। पाठ में आगे बढ़ते हैं। शनिचरी अपने बच्चों की मदद से इन कोकूनों को इकट्ठा करती है। सुखदेव और शनिचरी इन कोकूनों को गर्म पानी में डाल देते हैं और धीरे धीरे इनसे रेशम के रेशे को खींचकर अलग कर देते हैं। गीता और गोपाल की सहायता से शनिचरी इन्हें साफ करती है और सुंदर रंगों में रंगती है। रंगीन धागों को सुखाकर गट्ठी बनाई जाती है। गणेश इन्हें देखकर खूब खुश होता है। देव और शनिचरी से गणेश पूछता है कि आइयो बाबा, आप लोगों को यह सब किसने सिखाया? तो बाबा हंसकर कहते हैं, गणेश, हम जब तुम्हारी तरह छोटे थे ना तो हमारे आइयो बाबा यानी हमारे माता पिता हमें सिखाया करते थे। पर गणेश, हम तुम लोगों को यह नहीं सिखाएंगे, तुम पढ़ लिख कर शहर जाना और अच्छी सी नौकरी करना। तो गणेश पूछता है कि क्यों बाबा, मैं यह काम क्यों नहीं कर सकता? तो सुखदेव कहते हैं कि बेटा, इसमें बहुत मेहनत लगती है और अब पैसे भी कम मिलते हैं, माल भी कम बिकता है और यहाँ शहर जैसी सुविधाएं भी नहीं हैं।
तभी गीता बोल उठी, नहीं बाबा, मैं तो पढ़ूँगी भी और बुनाई भी सीखूँगी। मेरे पुरखों की इस कला को मैं मरने नहीं दूँगी। और बाबा, मैं तो आपको बताना भूल ही गई, मेरे विद्यालय में आज ही एक अतिथि आए थे। उन्होंने हमें बताया कि हमारे राज्य की एक सहकारी संस्था झारक्राफ्ट है, जो हमारे उत्पादनों को बढ़ावा देती है। वह हमारा कच्चा और तैयार दोनों माल अच्छे दामों पर खरीदती है और बड़े बड़े शहरों में बेचती है। बाबा, वे बता रहे थे कि रांची, कलकत्ता, दिल्ली जैसे बड़े शहरों में हमारा कुचाई सिल्क बहुत बिकता है। आइयो बाबा, हम मेहनत और लगन से इस काम को करेंगे और अपने पूर्वजों की इस कला को नई ऊंचाइयों तक पहुंचाएंगे।
प्रकार बच्चों, हम देखते हैं कि रेशम के कीट सहतूत की पत्तियों पर या आसोन के पत्तियों पर अंडे देते हैं। अंडों से लार्वा निकलता है। ये लार्वा फिर इन्हीं पेड़ के पत्तियों को अपने भोजन के रूप में लेते हैं और अपने शरीर की वृद्धि करते हैं। इसके बाद ये अपने मुख से एक चिपचिपा पदार्थ, जिसे हम कह सकते हैं कि लार निकालते हैं और अपने शरीर को ढकते हैं, अपने शरीर को चारों ओर से कवर करते हैं। जब ये लार हवा के संपर्क में आता है तो कठोर आवरण बना लेता है और उसके अंदर जो जीव है उसे अब हम प्यूपा कहते हैं। प्यूपा के स्टेज में वो आ जाता है। इन्हीं प्यूपा से या कोकुन से कुछ दिनों के बाद यह प्यूपा एक वयस्क रेशम का कीट के रूप में तैयार हो जाता है और वह कोकुन से बाहर निकल जाता है और फिर ये कीट अंडे देते हैं और यह चक्र चलता रहता है। इस प्रकार बच्चों, कोकुन से धागे को खींचकर निकाला जाता है। फिर धागे की सफाई की जाती है। सफाई के बाद इन रेशों की रंगाई होती है और रंगाई के बाद करघे पर धागे तैयार किए जाते हैं और धागे तैयार होने के बाद धागों को बुनकर कपड़े तैयार किए जाते हैं। बच्चों, गीता, गोपाल और गणेश ये तीनों बच्चे बड़े होकर निपुण कारीगर बन जाएंगे। पता है क्यों? क्योंकि वे अभी से अपने माता पिता को सारी प्रक्रियाओं को करते हुए देख रहे हैं।
इस प्रकार पाठ 18 KUCHAI SILK में हमने सीखा, रेशम का उत्पादन रेशम के कीड़े के द्वारा होता है। झारखंड में रेशम उद्योग की पहचान है KUCHAI SILK। इसका प्रारंभ सरायकेला खरसावां जिले के कुचाई प्रखंड में हुआ था। बुनकरों की ज़िंदगी बहुत अच्छी नहीं थी, इन्हें और अधिक सरकारी मदद की ज़रूरत है। रेशम से साड़ी, शॉल आदि बनाया जाता है। तो बच्चों, आशा है आपको यह पाठ समझ में आया होगा।